निज़ामुद्दीन मरकज़ को दोबारा खोलने से जुड़ी याचिका पर केंद्र सरकार ने दिल्ली हाईकोर्ट के समक्ष हलफनामा दाखिल किया है। मरकज़ खोलने का विरोध करते हुए केंद्र सरकार ने कहा, ये फैसला सीमा पार कई मुल्कों तक असर डाल सकता है। हालाँकि दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि मरकज़ को अनिश्चित काल तक बंद नहीं रखा जा सकता। निज़ामुद्दीन मरकज़ में कोविड 19 के प्रोटोकॉल के गंभीर उल्लंघन को लेकर मार्च 2020 में मुकदमा दर्ज किया गया था। कोरोना वबा के फैलने के बीच मरकज़ में तबलीगी जमात का कॉन्फ्रेंस हुआ, जिसमें हिंदुस्तान ही नहीं, दुनिया के कई मुल्कों से तबलीगी आए। मरकज़ को दोबारा खोलने की याचिका पर केंद्र सरकार ने कहा, इसका गंभीर असर होगा। दिल्ली के डिप्टी पुलिस कमिश्नर ने इस बात के साथ दाखिल केंद्र के हलफनामे में कहा, कोरोना प्रोटोकॉल के उल्लंघन को लेकर दर्ज केस प्रॉपर्टी के तौर पर मरकज़ को अभी ऐसे ही संरक्षित रखना ज़रूरी है, क्योंकि इस मामले से जुड़ी जाँच का सीमा पर प्रभाव पड़ सकता है। मामला कई देशों के साथ कूटनीतिक रिश्तों से भी जुड़ा हुआ है। वहीं केंद्र की ओर से पेश अधिवक्ता ने दलील दी कि मरकज़ को खोलने की कानूनी कार्रवाई की शुरुआत संपत्ति को लीज पर लेने वाले या परिसर में रहने वालों की तरफ़ से हो सकती है। मरकज़ के आवासीय भाग को एक याचिका कोर्ट में लंबित है। वक्फ बोर्ड को इसमें आगे आने का हक। मरकज़ को दोबारा खोलने के लिए दिल्ली वक्फ बोर्ड ने अर्जी दी है, जिस पर जस्टिस मुक्ता गुप्ता ने सुनवाई की। मरकज़ पिछले साल 31 मार्च से ही बंद है। हाईकोर्ट ने केंद्र से सवाल किया कि उसकी मंशा कब तक निज़ामुद्दीन मरकज़ को बंद रखने की है और कहा कि हमेशा के लिए ये तो नहीं किया जा सकता है। Bureau report, Real Express.